भाइयों और बहनों, नमस्ते। आप सबको श्री अरविंद आश्रम दिल्ली शाखा की तरफ से श्री अरविंद और श्री माँ का प्यार भरा आशीर्वाद। ज़माना बहुत बदल गया है, लेकिन एक चीज़ जो बिल्कुल नहीं बदली वो है इंसान का स्वभाव। और इसलिए इंसान के स्वभाव को मद्देनज़र रखते हुए हमारे पूर्वजों ने जो Saarthak Jeevan Ke Chaar Aadhaar हमें बताए, वो आज भी बहुत मुनासिब लगते हैं। आज तो हम उनकी बात बहुत संक्षेप में करेंगे, लेकिन यदि आप अधिक विस्तार से जानना चाहें तो इस पुस्तक से आपको मिल सकते हैं, श्री अरविंद की The Renaissance in India and Other Essays on Indian Culture. और इसमें कई जगह पे इनका जिक्र होता है, लेकिन खासकर इन पृष्ठों पे 161 से लेके 165 तक। और यदि आप इस पुस्तक को ई बुक के रूप में चाहें तो श्री अरविंद आश्रम पौंडीचेरी की वेबसाइट से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। अब वो चार आधार हैं क्या? वो चार आधार हैं काम, मतलब हमारी डिजायर्स, इच्छाएं, हमारी ख्वाहिशें, अर्थ, उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए हमें जो कुछ संसाधन, रिसोर्सेज चाहिए, और धर्म, क्या ठीक है क्या गलत है, और मोक्ष, आज़ादी, फ्रीडम, लिबरेशन। अब हम ज़रा इनके बारे में थोड़ा विस्तार से बात करते हैं। सबसे पहले काम। काम के दो मतलब होते हैं। एक तो है काम, कुछ काम करना, और दूसरा हमारी इच्छाएं या ख्वाहिशें। अब इन दोनों में भी एक किस्म से लिंक है, क्योंकि हम काम करते हैं तो उससे हमारी इच्छाएं पूरी होती हैं, या इच्छाएं पूरी करने के लिए हमें काम करना पड़ता है। इसलिए काम का एक मतलब जो है इच्छाएं, वो भी काफ़ी जायज़ है। और इंसान है तो उसकी कुछ ना कुछ तो इच्छाएं होंगी ही, और वो जायज़ भी हैं। और ज़रूरी नहीं कि वो इच्छाएं केवल रोटी, कपड़े और मकान तक ही सीमित हों। इंसान की कई और ख्वाहिशें भी हैं और वो भी काफ़ी जायज़ हैं, लेजिटिमेट हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे यदि कोई इंसान चाहे कि मैं कोई बड़ा काम करूं, मुझे नाम और शोहरत मिले, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और उन सब को पूरा करने के लिए हमें कुछ संसाधन चाहिए, पैसा और कई बार कई और तरह के संसाधन। तो वो है हमारा दूसरा आधार, और वो है अर्थ। अब अर्थ का मतलब भी दो मतलब निकलते हैं। एक तो अर्थ का मतलब है मीनिंग, और दूसरा है वो चीज़ें जिससे कि हमारी इच्छाएं पूरी हो सकें, the means. So means and meaning, ये दोनों अर्थ के मतलब निकलते हैं। और हम कई बार कहते हैं ना, मतलब का आदमी है, मतलब काम कुछ कर सकता है। तो अर्थ के दोनों मतलब हैं। अर्थ का मतलब मतलब भी है और मतलब की चीज़ भी है जिससे कि हमारी ख्वाहिशें पूरी हो सकें। तो उसमें पैसा एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, लेकिन पैसे से सब कुछ नहीं मिल सकता और कई और तरह के संसाधन भी चाहिए होते हैं। और यदि हम उन सबको हासिल करना चाहें तो वो भी ठीक है, और कुछ हद तक अगर उनको हम एकत्र करना चाहें कि कुछ अभी इस्तेमाल करेंगे और कुछ बाद में, तो उसके लिए भी अनुमति दी गई है। तो इच्छाएं भी जायज़ हैं, और यदि इच्छाओं को पूरा करना है तो उसके लिए जो कुछ हमें चाहिए उसको हासिल करना भी जायज़ है। काम और अर्थ दोनों ठीक हैं। लेकिन तीसरी चीज़ है धर्म। धर्म का मतलब वो नहीं है जो हम आजकल समझते हैं कई बार, हिंदू धर्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी वगैरह। धर्म का असली मीनिंग जो हमारे प्राचीन ग्रंथों में था, प्राचीन समय में था, वो था ठीक क्या है और गलत क्या है उसका विवेक। तो काम और अर्थ तो ठीक है, लेकिन हम अपनी इच्छाओं को पूरा करते समय ये ज़रूर ध्यान रखें कि ठीक तरीके से करें, गलत तरीके से ना करें। ठीक क्या है, गलत क्या है, उसके लिए कुछ गाइडलाइंस जो हैं, कुछ मार्गदर्शन हमारे ग्रंथों में है, और वो अलग अलग तरह के एथिकल कोड्स हैं। लेकिन सबसे बड़ा जो स्रोत है जहाँ से हमें पता चलता है कि क्या ठीक और क्या गलत है, वो हमारा अपना अंतःकरण है। तो ठीक क्या है और गलत क्या है ये हम सबको मालूम है, छोटे बच्चे को भी पता होता है। इसलिए यदि वो कोई गलत काम करता है तो उसे छिपाने की कोशिश करता है। तो दिक्कत ये नहीं है कि हमें पता नहीं है ठीक क्या है और गलत क्या है, लेकिन मुश्किल ये है कि हम अपनी ख्वाहिशों के इतने वश में आ जाते हैं कि हम कई बार उसको पूरा करने के लिए गलत काम भी करने लगते हैं। तो वो नहीं करना चाहिए। और इसीलिए तीसरी चीज़ धर्म, वो जो है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यदि हम इस चीज़ का ध्यान रखते हुए अपनी इच्छाओं को पूरा करेंगे तो गलत काम नहीं करेंगे। तो काम और अर्थ और धर्म। और धर्म क्यों जरूरी है? क्योंकि जीवन का लक्ष्य है मोक्ष, वो है चौथा आधार, लिबरेशन। और किस चीज़ से लिबरेशन? कई बार मोक्ष का मतलब हम समझते हैं कि मृत्यु हो जाएगी तो इस संसार से छुटकारा हो जाएगा और वही मोक्ष है।
वो मोक्ष मिलेगा या नहीं उसका तो किसी को पक्का पता नहीं है, लेकिन इसी जीवन में इसी पृथ्वी पर मोक्ष मिल सकता है। और वो कैसा मोक्ष है कि हम किसी के ऊपर और किसी चीज के ऊपर अपनी खुशी के लिए निर्भर ना रहें। और वो कैसे हो सकता है? वो तभी होगा यदि हम अपनी ख्वाहिशों को ठीक और गलत का ध्यान रखते हुए करेंगे। यदि ठीक और गलत क्या है उसका ध्यान रखते हुए करेंगे तो हम ऐसे काम करेंगे जिससे कि हम केवल अपना नहीं दूसरों का भी सोच रहे हैं। जो हमारा रेगुलर काम है, चाहे हम घर में काम करते हैं, बच्चों की देखभाल करते हैं, या बाहर किसी तरह का काम करते हैं, टीचर हैं, डॉक्टर हैं, मैनेजर हैं, वैज्ञानिक हैं, कोई भी काम हम बाहर करते हैं या घर में जो काम करते हैं, हाउस होल्ड वर्क, चाहे रसोई का काम हो, चाहे बच्चों को दे की देखभाल करनी हो या घर में बुजुर्गों की देखभाल करनी हो, ये सारे जो हम काम करते हैं उसमें हम दूसरों का ध्यान रखें, दूसरों के प्रति प्यार से बर्ताव करें। हमारे मन में ये ना हो सिर्फ कि मुसीबत पड़ गई है तो करना ही पड़ेगा, पेट भरना है तो करना ही पड़ेगा, जिम्मेदारी पड़नी है पड़ी है तो करना ही पड़ेगा, ये सोच के ना करें, सहर्ष करें, खुशी खुशी करें, क्योंकि हमें एक मौका मिल रहा है किसी के लिए कुछ करने का, प्यार से कुछ करने का। क्योंकि जब हम प्यार देते हैं तो उससे भी खुशी मिलती है, और वो खुशी कैसी होती है? वो ज़्यादा अच्छी महसूस होती है। दो तरह की खुशी होती है। एक होती है जब हमें कुछ मिलता है, जैसे हमें कोई नई घड़ी मिली, नया फ़ोन मिला, नई कार मिली, नया मकान मिला, नई ड्रेस मिली, तो खुशी होती है। लेकिन एक खुशी होती है देने की, जैसे हमें कोई अच्छा खाना मिलता है तो खुश होते हैं, लेकिन किसी गरीब को खाना खिलाते हैं तो भी खुश होते हैं। तो जो देने की खुशी है वो कुछ पाने की खुशी से ज़्यादा अच्छी महसूस होती है। और एक और ज़रूर इम्पॉर्टेंट बात यह है कि देने की जो खुशी है वो हमेशा हमारे अपने हाथ में होती है। हम किसी को भी कुछ दे सकते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती ले नहीं सकते। हम किसी को भी प्यार कर सकते हैं, लेकिन किसी को भी ज़बरदस्ती ये नहीं कर सकते कि मुझे प्यार करो। तो देने वाली खुशी हमेशा अपने हाथ में होती है। तो यदि हमें एक ऐसी खुशी मिल सकती है जो पाने वाली खुशी से ज़्यादा अच्छी है और हमेशा अपने हाथ में है, तो उसको पाने में क्या दिक्कत है, उस रास्ते पे चलने में क्या दिक्कत है। और यदि हम उस रास्ते पे चलते रहेंगे तो हमारी खुशी जो है वो किसी के ऊपर या किसी चीज़ के ऊपर निर्भर नहीं है। हम कोई चीज़ पाएं या कोई हमें प्यार करे या कोई हमारे पास हमारे साथ ठीक तरह से बर्ताव करे, उस पे ये निर्भर नहीं है। हम किसी चीज़ के या किसी इंसान के मोहताज नहीं है अपनी खुशी के लिए, और वही असली मोक्ष है। तो मोक्ष तो हो गया, इसी पृथ्वी पर हो गया। और कैसे हुआ? हमें उस चीज़ से आज़ादी मिल गई, उस चीज़ से मोक्ष मिल गया, उस चीज़ से हम लिबरेट हो गए, जिसकी वजह से हम दूसरों के ऊपर या कुछ चीज़ों के ऊपर निर्भर करते हैं। क्योंकि किसी को भी ज़िंदगी में वो सब चीज़ें नहीं मिल सकती जो हम सब चाहते हैं। और होता यह है कि यदि ख्वाहिशें हों तो हमारा जो एक्सपीरियंस है, तजुर्बा है, अनुभव है, वो ये भी दिखाता है कि कोई ख्वाहिश पूरी ना हो तो तो दुख होता ही है, लेकिन ख्वाहिश पूरी हो जाए तो उससे भी दुख होता है। तो ख्वाहिशें चाहे पूरी हो या ना हो, दोनों ही दुख का कारण है। और इसीलिए महात्मा बुद्ध ने कहा था ना कि इच्छाएं ही सब दुख की जड़ है। और आप जरा सोच के देखिएगा, यदि कोई इच्छा पूरी हुई भी है तो जो खुशी आपने उससे आशा रखी थी, उम्मीद थी कि मिलेगी, उतनी कभी मिली है? और कितने समय तक मिली है? कुछ समय तक मिलती है, फिर चली जाती है। तो कुछ ना कुछ प्राइस टैग्स, कुछ ना कुछ हर खुश, हर जो इच्छा पूरी होती है उसके साथ लगे हुए आते हैं। और यदि वो भी ना हो तो एक एंजाइटी हो जाती है। अब तो खुश है इस चीज़ की वजह से, लेकिन ये कब तक चलेगी? और जिन भी चीज़ों से हम अपनी इच्छा पूरी करते हैं, कोई भी उनमें से हमेशा के लिए नहीं चलती। तो इसलिए हमें पता होता है कि वो नहीं चलेगी, फिर क्या होगा, तो ये एक एंजाइटी रहती है। तो इच्छाएं पूरी हों तो भी दुख की, दुख का ही कारण बनती हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि इच्छाएं पूरी ना करें, क्योंकि ये चीज़ की इच्छाएं पूरी करने से हमें हमेशा के लिए कोई खुशी नहीं मिलेगी, वो भी हमें अपने एक्सपीरियंस से मिलेगा। तो तभी जो है असली विजडम आएगी और जीवन को हम समझ पाएंगे। तो इसलिए इच्छाएं पूरी करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ठीक तरीके से करें और उसके साथ साथ ये तजुर्बा जो है उसको इंटरनलाइज करते जाएं कि इच्छा पूरी हुई तो भी कोई हमेशा के लिए खुशी नहीं मिली, तो कौन सी खुशी है जो हमेशा के लिए रहेगी, कौन सी ऐसी खुशी है जो ज़्यादा अच्छी महसूस होगी, कौन सी ऐसी खुशी है जिसके लिए हम किसी के ऊपर मोहताज नहीं है, वो है देने वाली खुशी। और देना क्या है? प्यार है, क्योंकि प्यार ही जो है उसको हम व्यक्त करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं कुछ देकर। क्या देकर? जो हमारे पास है। किसको देकर? जिसको उसकी ज़रूरत है। तो ये एक फिट, एक कॉम्प्लीमेंट्री सिचुएशन लाइफ में अगर हम आसपास देखें, हमें कई जगह मिलती है, सब जगह मिलती है, हर ज़िंदगी के दौर में मिलती है, काम करते वक्त मिलती है, और कई बार वैसे भी मिल जाती है। आप रास्ते में जा रहे हैं, कोई एक्सीडेंट हुआ है, कोई घायल हुआ है, आपके सामने एक मौका है किसी को प्यार देने का। तो प्यार देने का मौके हमें अनगिनत मिलते रहते हैं, हम उनका पूरा फ़ायदा उठाएं। और इसका मतलब ये नहीं बाकी सब काम बंद कर दें, जो काम और करते हैं वो भी करते रहें, लेकिन उसके अंदर भी वो काम करते हुए भी ऐसे मौके हमें मिलते ही रहेंगे जब हम किसी को कुछ दे सकते हैं। तो ये चार आधार हैं, आप देखते हैं कि एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। काम, इच्छाएं लाल बिल्कुल ठीक है, लाजमी है, दे आर रीजनेबल, और कुछ ना कुछ इच्छाएं जो है जीवन में होंगी ही और उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
अर्थ, उन इच्छाओं को पूरा करने के लिए संसाधन चाहिए, पैसा चाहिए। पैसा कमाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पैसा कमाइए, लेकिन धर्म का ध्यान रखते हुए ठीक क्या है और गलत क्या है। यह नहीं कि किसी भी तरह से पैसा कमाना है, किसी भी तरह से अपनी इच्छा पूरी करनी है, धर्म का ध्यान रखते हुए। और वो करेंगे तो क्या मिलेगा हमें? मोक्ष, आज़ादी, लिबरेशन। किस चीज़ से? मोहताजी से। हम किसी के ऊपर या किसी चीज़ के ऊपर मोहताज नहीं होंगे अपनी खुशी के लिए। तो ये चार सिंपल चीज़ें हैं और उससे न केवल हम खुश रह सकते हैं, मन को शांति मिलती है, जीवन सुखमय बनता है, लेकिन जीवन सार्थक भी बनता है। जिस दिशा में जीवन जाना चाहिए उसी दिशा में जाना शुरू हो जाता है। तो ये चार चीज़ें हैं: काम, अर्थ, धर्म और मोक्ष। धन्यवाद।